हाय नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल इंडियन आर्मी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हमारे चैनल की तरफ से एक छोटा सा टेस्ट लिया जा रहा है और इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और सिंपल क्वेश्चन है। टोटल क्वेश्चन की संख्या बीस है और जो लोग बीस में से बीस जवाब देंगे वो उससे हमारे चैनल की तरफ से एक छोटा सा गिफ्ट दिया जाएगा और गिफ्ट टोटल दस व्यक्ति को दिया जाएगा। यदि सही आंसर देने वाले की संख्या दस से अधिक होता है तो गिफ्ट लॉटरी के द्वारा दिया जाएगा। और इसका जवाब आपको देना है, लिखना है one two three four five up to twenty तक और ए बी सी में जो भी आंसर है उसका उसके सामने जवाब लिख के और हमारे एक व्हाट्सअप नंबर है जिसका नंबर है seven nine zero three nine one eight zero double six, इस नंबर पे आपको सेंड करना है जो भी सही आंसर है उसे लिख कर। तो चलिए आप लोग शुरू हो जाइए। पहला सवाल है, वायुमंडल में नहीं पाए जाने वाला एकमात्र अक्रिय गैस है। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ता हूँ, ध्यान दीजिएगा। वायुमंडल में नहीं पाया जाने वाला एकमात्र अक्रिय गैस है। तो ए बी सी डी में जो भी आंसर है उस आंसर को चूज करें और सही आंसर को एक के सामने लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? जो भी आंसर है उसे आप नोट करें अपने नोटबुक में और एक साथ जवाब देना है, अपने नोटबुक में लिख के जवाब देना है ए बी सी डी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक गैस है। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, मनुष्य में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? मनुष्य में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं, हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला तत्व है। हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाए जाते हैं? ए बी सी डी चार ऑप्शन है, चार में से एक सही है। सही आंसर को चूज करें और आंसर दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोहे को इस्पात में बदलने के लिए किस धातु को मिलाया जाता है? लोहे को इस्पात में बदलने के लिए किस धातु को मिलाया जाता है? यहाँ भी चार ऑप्शन, जो भी सही आंसर है उसे अपने नोटबुक में नोट करें और जवाब दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसी चिप का इस्तेमाल किस पीढ़ी के कंप्यूटर में किया गया था? आईसी चिप का इस्तेमाल किस पीढ़ी के कंप्यूटर में किया गया था?
क्वेश्चन नंबर आठ है, सबसे कठोर पदार्थ है, यानी कि सबसे कठोर पदार्थ कौन है? चार ऑप्शन है ए बी सी डी, चार में से एक सही है। आप सही आंसर को चूज करें और भेज दें seven nine zero three nine one eight zero double six पे। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मानव शरीर के सबसे बड़ा अंग है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है। चार ऑप्शन यहाँ पर भी दिया गया है, एक सही है। आप सही जवाब को चूज करें और हमारे व्हाट्सएप पे सेंड करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अतिचालक, यहाँ अतिचालक हो जाएगा। अतिचालक का प्रतिरोध होता है। अतिचालक का प्रतिरोध होता है। ऑप्शन दिया गया है ए बी सी डी, जो भी सही आंसर है उसे चूज करें और अपने नोटबुक में नोट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन के कारण हृदयघात होती है? किस विटामिन के कारण हृदयघात होती है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉनों की खोज किसने की? न्यूट्रॉनों की खोज किसने की? मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ध्यान दीजिएगा और ध्यान से आंसर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? नेक्स्ट है, किस धातु को केरोसिन तेल में रखा जाता है? किस धातु को केरोसिन तेल में रखा जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गैस को भविष्य का ईंधन कहा जाता है? किस गैस को भविष्य का ईंधन कहा जाता है? सोलहवां क्वेश्चन है, परम परम शून्य ताप होता है। परम शून्य ताप का मान कितना डिग्री सेल्सियस होता है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, स्टील का कठोरता प्रदान करने के लिए किस मात यानी किसका मात्रा बढ़ाई जाती है? स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए किसकी मात्रा बढ़ाई जाती है? जो भी सही आंसर है उसे राइट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैलोजन में सर्वाधिक अभिक्रियाशील धातु यानी तत्व होता है। हैलोजन वर्ग में सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन सा तत्व होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में महिला दिवस के दिन अस्मिता योजना की शुरुआत की गई है? किस राज्य में महिला दिवस के दिवस 2018 के दिन अस्मिता योजना की शुरुआत की गई है? चार ऑप्शन है, एक सही है। सही ऑप्शन को चूज करें और सेंड करें seven nine zero three nine one eight zero double six पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने बागोरी गंगा ग्राम योजना किस राज्य में शुरू की है? जो कि करंट अफेयर है। केंद्र सरकार ने बागोरी गंगा ग्राम योजना किस राज्य में शुरू की है? चार ऑप्शन है, एक सही है, जो सही आंसर है उसे सेंड करें। तो दोस्तों मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven nine zero three nine one eight zero double six. आपको बीसों क्वेश्चन का सही जवाब देना है और बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कोई नहीं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आप बीस में से बीस का सही जवाब दे सकते हैं और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, खासकर रेलवे एग्जाम और ग्रुप डी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप लोग सही यानी कोशिश करें कि सही आंसर दें, सभी का आंसर सही दें और हमारे WhatsApp number seven nine zero three nine one eight पे वन एट ज़ीरो डबल सिक्स पे सेंड करें। और दोस्तों सभी क्वेश्चन को एक साथ लिखना है, एक, एक से लेकर ट्वेंटी तक पहले अंक लिखना है, उसके बाद जो भी उसके आंसर है सही आंसर उसके सामने ए बी सी डी में जवाब देना है और एक साथ सेंड करना है। उसमें फिर अपना नाम और अपना पता लिखना है, आप कहाँ से रहने वाले हैं, किस स्टेट से हैं और उस स्टेट का किस ज़िले से हैं, वो सारा भी लिखना है। ये लिखना मत भूलें और सही आंसर देने का कोशिश करें। Thank you, all the best.